दोस्तों आज हम लाएं आपके लिए बहुत ही जबर्दस रेस्पी बेशन की सब्ची इसका स्वाद बिल्कुल मचली जैसा लगेगा और आप जब एक बार इसको बनाईएगा तो इतना टेश्टी लएगा कि आप इसको बार-बार इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे चलि इसमें हल्दी पाउडर डॉल ए आला डी तोड़ा सा लंवी जीरह पाउडर ड़िए और लाव आप पाउडर हम देया आपके तो क्योंकि बहुत विशेन जो है परहत अच्छी यह अब ऊसके Dewa और अपानी करेंगे इसका आपके दे गांठे नहीं हो पड़नी चाहिए इसलिए पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसको हम अच्छे से प्रेट लेंगे बिल्कुल इस तरीके से बिल्कुल हमारा गोल बिल्कुल तेयार हो गया है तब इसको ढखके हम पंदर मेंट रख देते हैं तब तक हम मसाले त्यार कर लेते हैं हमने एक चमब धनिया लिया है साबूत और एक चमब जीरा और यह हमने तुरह सा काला वला सरसो लिया है और यह करीब 10-12 ब्लैक पेपर यानि कि काली मेंट्थ कर लेंगे दसम धनदा करेंगे हमने लाल मिर्ची लिया है और यह एक इंची अध्रक का डुकृडए और इसबसर वह बिल्कुल सप लीग करनेगे बिल्कुल इस तरीके से श्क्राकंत हम त्यार करण .... और अब हमारा गोल बिल्कुल ड्रेडी हो गया है देखिए इसकी कंसिटेंसी बहुत ही जब दस्ता है यह इस तरीके से होना चाहिए इतना ही पतला नज्यादे गाढ़ा और नज्यादे पतला इस तरीके से हो जाहिए और अब हम पैंट चढ़ाएंगे और उसमें दो को फैला लेंगे आप चाहिए तो कलची की सहिता से अर से यह killed सकते हैं और आप जब उपर का पर आपको लगे की टाइट हो गयां बस हलका सा तो आप इसको साइट से इस तरीके से आप इसको चुडा लेजी इस तरीके तो Tips, पतला ज़ात ही कें इसे फोर्ट कर दिलीए ना जादे गीला हो ना टाइट हो इस तरीके से बनाईएगा यह बहुत यह अच्छे से चिपक जाएगा और यह एक रोल बनके तयार हो जाएगा और इसको हम देखिए इतना यह सौफ्ट है कि बिल्कुल इससे पलट नहीं रहा था हम इसको हाथ से यह से पलट देते हैं और इसके बाद हम इसी तरीके से एक और रोल बने आया है हम ने बना लिया है उसको पहले ही यह देखिए और अब हम इसको काट लेते हैं पीस-पीस में अब आगर आप बड़ा चाहें तो बड़ा काट ले यह चोटा चाहें तो चोटा काटें और आप इसका मोटा बनाना चात तो इससे बहुत इसका स्वाध्य बहुत जबर्दस लगता है यह देखिए बिल्कुन इस तरीके से यह पीस की समने काट के त्यार कर लिया है और अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे यह हम सरसो का तेल डाले हैं और जब तेल गरम हो जाए तो मेडियम पे हम पीस काट के रखे हैं इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइब कर लेंगे बहुत अच्छे से इसको फ्राइब कर लेना है यह देखिए एक मिनट के बाद हम इसको पलट लेंगे और यह फ्राइब करने के बाद यह इतना टेश्टी लगता है कि आप इसको ऐसे भी खा लीजिएगा तो बहुत ही मजाएगा यह बहुत जबस लगता है यह देखिए हमारा से साइस सारा पृस जो यह वोल्डीन ब्राउन होचुका है अब हम इसको निकाल लेते हैं अब बाकी पीसेज भी हम इसी तरीके से फ्राइब करने है इस तरीके से यह देखिए पीलगुल रेडी है यह तियार कर लिया है और अब उसी कड़ाई में हम उसी तेल में हम एक चमा जीरा डालेंगे और एक तचपता डाल देंगे और जीरा जब चटक जाए तो उसमें हमने ये दो प्याज लिया है इसको हमने चौपर में बारिक काट लिया है और इसको हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज को और इसको हम यह स्य विच्य वाय ग्रेद्स को इसको फ्राई करेंगे अब देखिए हैं या एक टमाटर भी लिया इस्कों काड़कु कर लिया है बिल्कुल छोटा-छोटा इसको भी हम इसमें आइड कर देंगे और अच्छे से इसको मिलायेंगे मिलाने के बाद ते न टमाटर डालने के बाद इसमे हम स्वाधानोसाम नमक आइड कर देंगे ताकि मस्ट जो टमाटर है वह जल्दी सॉप्ट हो जाए और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे उसके बाद हम इसको ढखके करेब 2-3 मिनट हम पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे यह देखिए बिल्कुल टमाटर अच्छे से पक गया है और इसने ऑयल भी बिल्कुल रिलीश कर दिया है तो अब हम इसको चला देते हैं और इसके बा को और उसके बाद जो हमने मसाला पीस के रखा है उसको हम इसमें आइड कर देंगे और इसको हम अच्छे से चला देते हैं यह देखिए मसाले को हम मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई कर भूलेंगे और जो मिक्सी जार में जो लगा हुआ थोड़ा मसाला पानी डालके हम उसको पीस में रट लेते हैं और फिर पाने को हम अच्छे से मिला देते हैं ताकि मसाले में अच्छे से मिल जाए और इसके बाद ढपके हम इसको आयल छोड़ने तक हम इसको पकाएंगे और देखिए यह जोड़ दिया है बिल्कुल देख लीजिए बहुत ही पढ़िये से धुन तो हमने मसाला डाल कस्मिरी लाल मिर्ची डाल दिया है और इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं और उसके बाद से हम इसमें करीब डेड़ गिलास पानी डालेंगे क्योंकि जो बेसन का जो यह पीस हमने बढ़ाया है ना वो ग्रेवी को पानी को सूपता भी है इसलिए हम इस और देखिए फुस्बू तो अभी से बिल्कुल मचली जैसी आने लगी है और उसके बाद हमने थोड़ासा धनिया पते लिया है उसको इसमें हम एड़ कर देंगे और इसके बाद हम इसको डख करके पांच मिनट तक इसको हम पकाएंगे बिल्कुल उबाल आ जाए पांच म अब गैस का फ्लेम हमने लो कर दिया है अब यह हमने डाल दिया है उसके बाद हम थोड़ी से धनिया पत्ते और उपर से डाल देते हैं उसके बाद ढख करके हम इसको लो फ्लेम पे करीब 4 मिलर तक हम पकाएंगे यह देखिए कि इतनी पढ़िया पणिये बिल्कुल मचली जैसी नजर आ रही है दोस्तों यह बहुत ही जबर सब्जी बनी है यह आपको बहुत ही पसंद आएगी इस तरीके से आप बनाएएगा तो और इसको हम अब सर्विंग बावल में पलट लेते हैं यह देखिए कितनी जबर्दस्त बनी है यह मचली सौरी बेशन की सब्जी सब्जी बनाया कि मचली होती और छोटी वालि जितना अगा जितना टेश्टी लगती बड़ी वाली नहीं अगर आपको बड़ी पसंद तो बड़ी बना सकते हैं और यह देखिए हमसे तो अब रहा नहीं जा रहा है वह तो इसको खाते हैं बहुत भूख लग रही है इसको देखके जोरो से यह देखिए बहुत गजब का स्वाद है यह बहुत जबरदस्त बनी है तो दोस्तों अगर आप इस तरीके से बेशन की सब्जी बनाएगा तो इसके आपने हमाले वीडियो इतने तेहां से देखा तो इसके लिए थांक्यू